कमलनाथ सरकार गिरी तो कुछ विधायकों पर खास नजरे टिकी हुई थी जिसमें से एक थी बस्पा विधायक रामबाई और दूसरे थे निर्दलिय विधायक सुरेंदर सिंग शेरा उस वक्त तो शेरा भहिया यही कहते नजर आए कि मैं CM कमलनाथ का ओल रामडर हूँ यानि वो अपने पूरी आस्था CM कमलनाथ में जाहर करते रहे पर आप खबरे हैं कि अगर BJP को समर्थन देने की बात आई तो शेरा भहिया पीछे नहीं हटेंगे वो BJP को ही समर्थन देंगे उसमें भी उससे बड़े ताज्जुब की बात ये है कि इसके लिए शेरा भहिया कोई शर्त भी नहीं रखेंगे कि उन्हें मंत्री बनाया जाए या ना बनाया जाए उसकी एक बड़ी वजह ये बताई जा रही है कि एक तो सुरेंदर सिंग शेरा तुलसी राम सिलावट के बहुत बड़े समर्थक है यानि जधर सिलावट जाएंगे उसी तरफ शेरा भी चल देंगे और दूसरी बात ही ये कि वो बुरहानपुर से विधायक है जहां की कमान अब नंद कुमार के हातों में है और नंद कुमार सिंग माहिर खिलाडी है जो शेरा को किसी भी तरह बीजेपी से जोडने में काम्याब हो ही जाएंगे अंदरगानों की खबर तो ये भी कहती है कि नंदू भाईया की वजह से ही शेरा अर्चना चिटनिस जैसे विधायक को हरा कर चुनाव जीतने में काम्याब हो सके है अब भाई इतने अहसानों का कर्ज शेरा भाईया को अपने वफादारी साबित करके चुकाना ही होगा